भारतीय जनता पार्टी विधायक समीर मेघे और स्थानीय ग्रामीणों ने जिला परिषद के सामने nagpur जिले के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के निर्माण को फिर से शुरू करने की मांग को लेकर भी जिला नियोजन समिति पर निशाना साधा। बोथलीगढ़ ग्राम पंचायत में देवेंद्र फडणवीस और चंद्रशेखर बावनकुले द्वारा वहां पर स्वास्थ्य की उपकेंद्र शुरू करने के लिए मंजूरी दी गई थी। जगह नहीं मिल रही थी और स्वास्थ्य उपकेंद्र बनाने के लिए जो निधि आया था वो वापस जा रहा था, लेकिन सुनगिरनी की 5000 जगह सरकार को हमने दान की थी। ऐसी जानकारी देते हुए विधायक समीर मेघे ने आगे कहा कि निर्माण का काम शुरू भी हुआ था, लेकिन जिला परिषद द्वारा एक ठराव लिया गया जिसमें उस काम को रद्द करने की बात कही गई, जिससे निर्माण के लिए जो पैसा खर्च हुआ इसका जिम्मेदार कौन है और आगे चल के उस काम का क्या होगा, इस बारे में जब विधायक समीर मेघे ने पूछा तो उन्हें बात नहीं करने दिया, जिससे सरकार के कामों पर प्रश्न चिन्ह दिखाई देता है। ऐसी जानकारी समीर मेघे ने बीसीएन समक्ष दी। बाइट समीर मेघे। विकास काम ये शहर की जनता के लिए किया जाता है, लेकिन अधिकारी और विधायक इनमें सही बातचीत का तालमेल नहीं होने से जनता का पैसा यूं ही बर्बाद हो रहा है। इसके लिए जिम्मेदार कौन, अब ये सवाल शहर की जनता, अधिकारी और विधायक समीर मेघे से कर रही है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ संजय मेरे, BCN NEWS nagpur.
बोथली गट ग्रामपंचायतमध्ये आदरणीय देवेंद्रजी फडणवीस साहेबांच्या माध्यमातनं, बावनकुळे साहेबांच्या माध्यमातनं तिथे उपकेंद्र मंजूर झालं होतं आरोग्याचं. जागा भेटत नव्हती, ते काम वापस जाणार होते, पैसे लॅप्स होणार होते. आमच्या सुतगिरणीच्या माध्यमातनं पाच हजार स्क्वेअर फीट जागा आम्ही सरकारला दान दिली आणि तिथे ते काम सुरूही झालं. त्या उपकेंद्राचा जवळपास बारा चौदा लाख रुपये खर्चही झाले आणि कालच जिल्हा परिषदनी ठराव घेतला ते काम रद्द करण्याचा. म्हणजे, अ, पैसा जो खर्च झाला याचा जबाबदार कोण आणि त्या कामाचं आता पुढं काय होणार याच्याबद्दल जेव्हा मी प्रश्न विचारला मला बोलू दिलं नाही आणि, अ, ती मीटिंग समाप्त झाली असं बोलले. हे अतिशय वाईट परिस्थितीमध्ये या सरकारची भूमिका आहे आणि आरोग्य हा महत्त्वाचा आहे. आपल्याला माहीत आहे कोरोनाचा काळ अजून सुरूच आहे आणि अशा पद्धतीमध्ये ते आरोग्याचा विरोध करत असेल तर ही खरंच महाबोगस आघाडी आहे असं मला म्हणणं आहे.